नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल go with Gopal में फिर से एक बार। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं शिक्षा मित्रों को लेके। सबसे पहले तो हम बात करेंगे अभय कुमार सिंह जी को लेके, जिन्होंने अभी हाल ही में रिजाइन दिया है। दूसरी बात करेंगे मानदेय को लेके और तीसरी बात करेंगे आपको अठारह अक्टूबर को होने वाले धरने को लेके। भले ही आपने इन तीनों बिंदुओं पर पहले ही खबर पढ़ रखी होंगी, सुन रखी होंगी, लेकिन आज हम इस वीडियो में आपको कुछ खास बात बताने जाएंगे, इसलिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना बहुत ज़रूरी है। और वो खास बात वैसे ये है कि हमें बस आपकी राय चाहिए। हम चाहते हैं कि आपके विचार सब तक पहुँचें और यहाँ तक कि हम भी आपके विचारों को जानें कि आखिर आप इन तीन बिंदुओं पर क्या सोचते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं पहले बिंदु से ही। पहले ले लेते हैं हम अभय कुमार सिंह जी को लेके। जैसा कि आपको पता है कि शिक्षा मित्र शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अभय कुमार सिंह जी ने चौदह बिंदुओं पर अपनी आपत्ति जताते हुए सरकार के प्रति अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। केवल प्रदेश अध्यक्ष से नहीं बल्कि शिक्षा मित्र पद से ही इस्तीफा दे दिया है, जो एक अक्टूबर से लागू हो जाएगा। इसकी उन्होंने रजिस्ट्री सभी को कर दी है, जिसमें माननीय मुख्यमंत्री जी भी हैं, प्रधानमंत्री जी भी हैं, महानिदेशक महोदय भी हैं, बेसिक शिक्षा मंत्री जी हैं, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी हैं, खंड शिक्षा अधिकारी हैं और यहाँ तक कि लास्ट प्रधानाध्यापक महोदय भी हैं। सभी को उन्होंने रजिस्ट्री की है या उनको ये सूचना दी है। अब बात आती है कि इनके रिजाइन से किन किन पर फर्क पड़ा है। सबसे पहला सवाल तो यही खड़ा हो जाता है कि क्या इनके रिजाइन से सरकार पर कोई असर पड़ेगा, क्या सरकार का दिल पिघलेगा? जो उन्होंने चौदह बिंदुओं में सरकार पर आरोप लगाए कि आपकी उदासीनता के कारण ही मैं ये रिजाइन दे रहा हूँ, आपने अभी तक शिक्षा मित्रों की किसी भी समस्या का हल नहीं निकाला है। छोटी छोटी समस्याएं जिनको केवल अधिकारी भी हल कर सकते हैं, वो भी समस्याएं शिक्षा मित्रों के नहीं सॉल्व हुई हैं। तो ऐसे उदासीनता रवैया के बाद मैं अपने पद पर कार्य नहीं कर सकता हूं और वो रिजाइन दे रहे हैं। तो सबसे पहली बात, क्या उनके रिजाइन से सरकार पर असर पड़ेगा? आप जानते हैं कि सरकार के प्रति शिक्षा मित्रों ने हर तरीके का जो मार्ग होता है वो अपनाया है, चाहे वो आंदोलन हो, चाहे वो सम्मेलन हो, चाहे वो ज्ञापन हो, प्रार्थना पत्र हो, लेकिन सरकार का दिल नहीं पिघला और शिक्षा मित्रों के लिए अभी तक कुछ भी अच्छा निर्णय नहीं आया है। हाँ, एक दो आदेश आ चुके हैं जिसमें महिला शिक्षा मित्रों को प्रसूति अवकाश मिल गया था ये, और एक बार मूल विद्यालय वापसी का आदेश आ गया, ये सब चीज़ें थी। लेकिन इन सब से संतुष्ट नहीं। पहली बात मानदेय है, मानदेय नहीं बढ़ के दिया और ना ही शिक्षा मित्रों का स्थायीकरण हुआ है। हम सबसे पहले कहना चाहेंगे कि अभय कुमार सिंह जी ने वास्तविक तौर पर बिल्कुल निस्वार्थ भाव से उन्होंने शिक्षा मित्रों के साथ कार्य किया है। उन्होंने पूरी कोशिश की थी कि उनको जो है नौकरी जो भर्तियां जो हुई थी उसमें शिक्षा मित्रों को न्याय मिले, सबको न्याय मिले। उन्होंने पूरा प्रयास किया लेकिन कोई हल नहीं निकला। अड़सठ हज़ार पाँच सौ भी निकल गई, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती भी निकल गई, लेकिन किसी भी समस्या का हल नहीं निकला। अभय कुमार सिंह जी का बहुत अच्छा नेतृत्व रहा है, लेकिन हमारी यहाँ ये राय थी, या कह लीजिए कि आपसे ये राय जानना चाहते थे कि अभय कुमार सिंह जी शायद शायद एक महीने बाद अगर रिजाइन करते तो और बेहतर होता, क्योंकि वो अठारह अक्टूबर को होने वाले उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मिशन के विशाल धरने में शामिल होते अपने समर्थन के साथ। यानी वो पहले एक ऐलान करते कि मैं अप, अपना समर्थन प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ को दे रहा हूँ, मेरे जितने भी साथी हैं, जितने भी जिला अध्यक्ष हैं, जो भी मेरा संगठन है उसमें समस्त रूप से स, जो है इस संगठन का समर्थन करता है और इस धरने में शामिल होगा। धरने में शामिल नहीं होना चाहते तो शायद एक पहल और बढ़ती, यानी आपको देख के शायद और भी संगठन ऐसा करते कि आप अपने संगठन का क्या कहते हैं इस संगठन में विलय कर लेते, यानी सम्मिलन हो जाता कि मैं अब इस संगठन का को पूरा अपना समर्थन देता हूं और मैं अपने पद से इस्तीफा देता हूं, आज से शिक्षा मित्र की जिम्मेदारी इस संगठन को। शायद इस पहल से जो छोटे छोटे शिक्षा मित्र के संगठन बने हुए हैं वो भी अपना पद त्याग के अपना जो है इनको पूर्ण समर्थन दे देते, या फिर कह लो कि एक संगठित शिक्षा मित्रों का समूह बनता जो एक आंदोलन में सरकार को जगाने में बहुत काम आता। तो अभय कुमार सिंह जी को समर्थन देना चाहिए था या अठारह अक्टूबर को आंदोलन में आ, साथ देते हुए धरने में शामिल होना था। जो भी था, बात है कि उनके रिजाइन से सरकार पर क्या असर पड़ेगा। लेकिन हम यही कहना चाहेंगे कि यदि शिक्षा मित्रों को लगता है कि अभय कुमार सिंह जी बिल्कुल सही हैं और उन्होंने सही रिजाइन दिया है अपने पद से, लेकिन आपका दायित्व बनता है, आपका कर्तव्य बनता है कि उनको ऐसा करने से रोकें और अभी हार ना मानें, आगे समय और है, अपने ऐसे प्रयास करते रहें। इसके लिए आपको ट्विटर पर एक अभियान चलाना चाहिए जिसमें अभय कुमार सिंह जो रिजाइन है वो एक्सेप्टेड नहीं होना चाहिए, not accepted, यानी टैग बना सकते हैं आप, hashtag Abhay Kumar Singh resign not accepted, ऐसे हैशटैग बना के एक ट्विटर पर अभियान चला सकते हैं जिसको टैग करेंगे माननीय मुख्यमंत्री जी को, बाकी सभी को जिनको प्रतियां भेजी गई हैं कि इनके इनका रिजाइन को स्वीकृत ना किया जाए। ये सभी शिक्षा मित्रों की मांग है कि इनके रिजाइन को स्वीकृत ना किया जाए। ये आप ऐसा करना चाहेंगे तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो जैसे भी बातें हैं अभय कुमार सिंह जी को लेके हमें अवगत जरूर कराइएगा। आगे मानदेय को लेके ये है कि अभी अभी सीतापुर टीम ने अपडेट दी है कि मानदेय जो है आपका अब सितंबर के लास्ट में और अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आ जाएगा। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और निश्चित रूप से आपका मानदेय आपके खातों में पहुंच जाएगा। डिटेल में बताने की आवश्यकता है नहीं, मानदेय जब खातों में आ जाएगा तो चेहरे पे खुशी अपने आप ही आ जाएगी। और इसी मानदेय को लेके तीसरी जो अपडेट है कि जो अठारह अक्टूबर को धरना होने जा रहा है उसमें शिक्षा मित्रों को शामिल करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शामिल करने के लिए ही प्रदेश अध्यक्ष ने ये कहा था कि नौ अक्टूबर को हम जो धरना दे रहे थे वो इसलिए नहीं दे रहे थे क्योंकि मानदेय शिक्षा मित्रों को पिछले दो महीने तीन महीने से नहीं मिला है कई जिलों में, तो वो मानदेय जब आ जाएगा तो थोड़ा सा सहयोग मिलेगा। तो अब जब मानदेय आ जाएगा तो अठारह अक्टूबर काफ़ी अच्छी डेट है और शिक्षा मित्रों का समर्थन उनको मिलेगा। लेकिन अभी जिला अलीगढ़ में एक बैठक हुई जिसमें प्रदेश महामंत्री शामिल हुए। उन्होंने एक बात वहाँ बोली, वो हम आपको बता देते हैं कि उन्होंने इस धरने को एक दिवसीय बताया है। जी हाँ, ये धरना जो अठारह अक्टूबर को होने जा रहा है वो एक दिवसीय ही धरना है। लग रहा था कि पहले ये अनवरत चलेगा, जैसे पहले चर्चाएं चल रही थी कि जब तक बात पूरी नहीं होगी, मांग पूरी नहीं होगी तब तक चलता रहेगा, लेकिन ये धरना उन्होंने एक दिवसीय बताया है तो एक दिन ही चलेगा। तो पूरा जोर, पूरा जो समर्थन है सभी ज़िले एक साथ मिलके एक साथ लग, एक ही दिन में लगाना है, आपको लखनऊ पहुंचना है, सरकार को जगाना है, जो भी करना है एक दिवसीय ये धरना होगा और ये बहुत ही आवश्यक है, बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए। आप समझ रहे हैं कि इस समय शिक्षा मित्रों की जो मांगें हैं वो मुख्य रूप से उनके स्थायीकरण को लेके है और मानदेय वृद्धि को भी लेके है कि कम से कम सम्मानजनक मानदेय मिलना चाहिए। तो इसके लिए सभी संगठन प्रयास कर रहे हैं। जैसे महासम्मेलन में सभी संगठन का समर्थन मिला और एक बहुत बड़ी संख्या में शिक्षा मित्रों की भीड़ वहाँ देखने को मिली, क्या इस महा आंदोलन में भी ये संख्या देखने को मिलेगी? इसके लिए ज़रूरी है कि सभी जो हैं एक एक संगठित हो जाएं और एकजुट होकर एक साथ एक मंच पर आएँ। बाकी आप नीचे कमेंट करके हमें अभय कुमार सिंह जी के बारे में अपनी राय दीजिए और साथ ही साथ अठारह तारीख को जो एक दिवसीय धरना होने जा रहा है उसके संबंध में भी हमें बताइए कि क्या एक दिवसीय धरने से शिक्षा मित्रों को कुछ हासिल हो पाएगा। चलिए, जो भी है यही अपडेट हमारे पास थी, यही जानकारी हमारे पास थी। हम ऐसी अपडेट आपको शिक्षा मित्रों से जुड़ी देते रहेंगे। बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में ऐसे ही कुछ नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।